हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं दीवाली स्पेशल ऐसी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे बनाना एकदम से आसान है और इसमें ना ज़्यादा पैसे वगैरह भी खर्च नहीं होते हैं, घर के कम से कम सामान से बन के तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए झटपट से वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ले ली है दस रुपये का ब्रेड। तो ब्रेड को मैं साइड में रख देती हूँ और चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे होममेड रबड़ी तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली, उसमें डाल दी एक गिलास की इतना दूध। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे गैस को ऑन कर लेती हूँ और कढ़ाई को रख देती हूँ। गैस की फ्लेम को ना मैंने मीडियम में कर दी हूँ और दूध को उबाल आने तक मैं पकाऊंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं दूध से उबाल आ गए। तो मैं इसमें डाल दी मिठास के अनुसार दो बड़े चम्मच के इतना चीनी और चीनी को ना घुलने तक पका लेना है। तो फ्रेंड्स रबड़ी को ज़्यादा गाढ़ा बनाने के लिए और अच्छा सा टेस्ट देने के लिए मैं इसमें दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल दी, एक बड़े चम्मच मिल्क पाउडर और इसमें ना दूध डाल के मैं इसका घोल बना के तैयार कर ली हूँ। तो अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर ना हो ना तो आप मिल्क पाउडर का मात्रा थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा, उससे भी बहुत ही बढ़िया एकदम से क्रीमी क्रीमी रबड़ी बनके तैयार हो जाएंगे। तो मैं इसमें ना दूध में डाल दिए सारे कस्टर्ड वाली घोल को और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो में कर दी हूँ। और फ्रेंड्स कस्टर्ड वाला घोल डालने के बाद ना इसे एकदम से लगातार चलाते जाना है, नहीं तो ये क्या होता है धीरे धीरे गाढ़े होते जाते हैं और कढ़ाई के तले में एकदम से ये चिपक जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स जैसे ही मैंने इसमें कस्टर्ड वाली घोल डाली और एकदम से दूध धीरे धीरे गाढ़े होते जा रहे हैं, तो और भी ज़्यादा टेस्टी यम्मी लाजवाब बनने के लिए मैं इसमें डाल दी एक इलायची को कूट के। तो फ्रेंड्स आप अगर बिना कस्टर्ड पाउडर का सिर्फ मिल्क पाउडर से भी बनाएं और उसमें इलायची को कूट के डाल दें, उससे भी ना बहुत ही यम्मी सा मतलब आपका मिठाई बनके तैयार हो जाएंगे। फ्रेंड्स जो मेरे कस्टर्ड वाला रबड़ी है वो बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो मैं यहाँ पे गैस को अब ऑफ कर देती हूँ, कढ़ाई को नीचे कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स अब यहाँ पे मैंने चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन ले ली, उसमें डाल दी कटोरी चीनी, आधी कटोरी पानी और उसमें एक इलायची को कूट के डाल दिए। तो मैंने यहाँ पे गैस को ऑन करके उस बर्तन को रख दी हूँ। तो देख सकते हैं चीनी अच्छे से घुल के तैयार हो गए हैं। तो चलिए चाशनी को चेक कर लेती हूँ और ये देखिए चाशनी एकदम से चिपचिपी बन के तैयार हो गई है। तो मैंने उस बर्तन को नीचे कर ली, गैस को ऑफ कर दी। सो फ्रेंड जो मैंने ब्रेड को लिए थे ना, तो उस ब्रेड के मतलब किनारे को चारों ओर से कट लगा लेना है। ये देखिए, और इस ब्रेड के किनारे को बिल्कुल भी नहीं फेंकिएगा। आप इसका चाहे तो गुलाब जामुन कुछ भी मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही यम्मी लगती है खाने में। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं एक एक करके सारे ब्रेड के किनारे को मैं यहाँ पे कट कर ली हूँ और एक ब्रेड का ना मैं चार टुकड़े में कट कर लूँगी। तो आप चाहे तो ब्रेड को ऐसे भी रख सकते हैं, एक ही ब्रेड का ऐसे करके। तो ऐसे क्या होता है ना, थोड़ा छोटू छोटू लगता है तो ज़्यादा प्यारे प्यारे लगते हैं मिठाई। तो देख सकते हैं एक एक करके मैं सारे ब्रेड के टुकड़े को चार चार पीसेस में कट करके तैयार कर ली हूँ। और चलिए मैं यहाँ पे गैस को ऑन कर लेती हूँ और रख देती हूँ तवे को। और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम में कर दी है और इसमें डाल दिए दो चम्मच के इतना तेल और तेल को ना अच्छी तरह से तवे में फैला लेना है।
तो इस मिठाई में ना ज़्यादा तेल वगैरह कुछ भी नहीं लगती है, सिर्फ दो चम्मच तेल में ही सारे ब्रेड को सेक के तैयार कर लीजिए और इतनी ज़्यादा यम्मी लाजवाब लगती है ना मिठाई। आप अगर गेस्ट मेहमान किसी को भी दे दे, घर वाले को भी किसी को खिला दे तो कोई बता भी नहीं पाएंगे कि आप इसे ब्रेड से बनाए हो। बहुत ही यम्मी लाजवाब लगती है, जैसे ही मुंह में डालेंगे एकदम से घुल के तैयार हो जाएंगे। तो देख सकते हैं सारे ब्रेड को मैंने यहाँ पे एकदम से सुनहरा होने तक सेक के तैयार कर ली हूँ और जो बचे हुए हैं ब्रेड ना फ्रेंड्स, तो मैं उसे भी इसे सेक के तैयार कर लूँगी। तो फ्रेंड्स इस मिठाई को मैंने घर पे बनाई ना, सभी को बेहद पसंद आए। तो देख सकते हैं मैं एक एक करके सारे ब्रेड के पीसेस को सेक के तैयार कर ली हूँ और ये देखिए मेरी रबड़ी एकदम से गाढ़ी होके तैयार हो गई है। और फ्रेंड जो चाशनी मैंने रखे थे उसे मैं दूसरे बर्तन में रख ली थी और चाशनी में एकदम से कितना सुंदर इसका कलर आया है ना। तो मैं यहाँ पे एक डब्बा ले ली हूँ जिसमें मैं इस मिठाई को सेट करूँगी। तो सारे ब्रेड को ना मैं चाशनी में डाल दूँगी। ऐसे करने से ना क्या होता है कि जो ब्रेड है वो चाशनी को सॉक कर लेंगे और जैसे ही सॉक करेंगे तो सारे चाशनी को मतलब हाथों से अच्छी तरह से इसे झाड़ लें और बॉक्स में एक एक करके सारे पीसेस को अच्छी तरह से लाइन में लगा के इसे फैला लें। उसके बाद ना इस ब्रेड के ऊपर जो रबड़ी बना के तैयार करे हैं उस रबड़ी को मैं हल्के हल्के हाथों से अच्छी तरह से चारों ओर फैला के इसमें डाल दूंगी। उसके बाद दूसरे बार भी इसी तरह से मतलब करना है। फर्स्ट, फर्स्ट लेयर मैंने रखी, फिर सेकेंड लेयर को इसी तरह से रखना है और तीसरे लेयर को भी मैं इसी तरीके से रखूँगी और उसके ऊपर डाल दूँगी मैं कस्टर्ड वाला जो मैंने रबड़ी तैयार करे थे उसे। और फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट्स हो तो आप उस ड्राई फ्रूट्स को इसके ऊपर डाल दें और इसे अच्छे से डेकोरेट कर दें। अगर आपके पास फ्रिज है तो आप इसे फ्रिज में ओवरनाइट के लिए रख दें, फ्रीजर में नहीं रखना है, फ्रिज में रखना है। और या फिर आप इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दें तो अच्छी तरह से सेट होके तैयार हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया से मेरा मिठाई तैयार हो गई है एकदम से सेट होके। तो चलिए मिठाई को देख लेती हूँ कि ये कैसी सेट हुई है और कैसी लग रही है देखने में। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ कांटा, फॉक जो होता है उसे। और ये देखिए फ्रेंड्स एकदम से कितना बढ़िया मिठाई बनके तैयार हुई है, देखते ही मुंह में पानी आ रहे हैं ना। तो फ्रेंड्स इस दिवाली पे ज़रूर बनाइएगा इस मिठाई को। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहती हूँ, खाने वाले तो बता भी नहीं पाएंगे कि आप इसे ब्रेड से बनाए। इतनी ज़्यादा यम्मी एकदम से लाजवाब लगती है ना कि एक बार अगर खा लेंगे ना इसे बना के तो लगेगा कि आप बाज़ार की महंगी मिठाई तो बिल्कुल भी नहीं खरीदूंगी और बार-बार इसी तरीके से इस मिठाई को बनाऊंगी और खाऊंगी। क्योंकि फ्रेंड्स इसमें तो ज़्यादा समय भी नहीं लगते हैं और इसमें ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं होते हैं। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो आप इसमें ना सिर्फ मिल्क पाउडर से भी एकदम से यम्मी टेस्टी लाजवाब रबड़ी बना के तैयार कर सकते हैं। थोड़ी सी मिल्क पाउडर का क्वांटिटी को बढ़ा दीजिएगा और उसमें फ्लेवर के लिए इलायची को कूट के डाल दीजिएगा और उसे एकदम से गाढ़ा होने तक पका के तैयार कर लीजिएगा। और ये देखिए कितना बढ़िया एकदम से ये कट गई आसानी से।
तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे सभी को बेहद पसंद आएंगे। So bye bye.